ओम शांति। मुरली का तारीख है चार चार दो हजार उन्नीस। मीठे बच्चे, ये बना बनाया नाटक है। इस नाटक से एक भी आत्मा छूट नहीं सकती, मोक्ष किसी को मिल नहीं सकता। इस कलयुग में हर एक आत्मा चाहती है कि मुझे मोक्ष मिले। मैं इस ड्रामा में पार्ट बजाना नहीं चाहती हूँ, मैं सदा मुक्ति में रहना चाहती हूँ, मुझे मोक्ष मिलना चाहिए, ऐसे हर एक सोचते हैं। क्योंकि कलयुग दुख की दुनिया है। इस दुख की दुनिया में हर आत्मा थक गई है। दुख का अनुभव करते करते सब इस दुख की दुनिया से मुक्त होना चाहते हैं, इसीलिए हर एक मोक्ष चाहते हैं। लेकिन ये नाटक बना बनाया नाटक है। यहाँ पर हर आत्मा का पार्ट फिक्स है। इस नाटक से एक आत्मा भी छूट नहीं सकती। जैसे दुनिया में हद का नाटक चलता है, उस नाटक में भी हर पात्रदारी होना जरूरी है। अगर हद के नाटक में भी एक पात्रदारी नहीं होगा तो पार्ट नहीं चलेगा। ऐसे ही इस बेहद के नाटक में हर आत्मा का पार्ट फिक्स हो गया है। यहाँ पर हर आत्मा को अपने समय पर आकर अपना पार्ट बजाना ही है। इस ड्रामा से एक आत्मा भी छूट नहीं सकती। इस ड्रामा से किसी को मोक्ष मिल नहीं सकता। प्रश्न, ऊंचे ते ऊंचा पतित पावन बाप भोलानाथ कैसे है? पिता परमात्मा भोलानाथ है। पतित पावन बाप ऊंच ते ऊंच बाप कैसे भोलानाथ बनते हैं? उत्तर, तुम बच्चे उन्हें चावल मुट्ठी दे महल ले लेते हो। अभी हम भगवान के पास आए हैं। भगवान के द्वारा विश्व का राज्य भाग्य लेने पिता परमात्मा हमें सतयुग का महल दे रहे हैं। अभी हम पिता परमात्मा को चावल मुट्ठी देते हैं।
हम एक मुट्ठी चावल देते हैं, उसके बदले में पिता परमात्मा के द्वारा हमें महल मिल जाता है। इसीलिए ही बाप को भोलानाथ कहा जाता है। भगवान भोलानाथ है क्योंकि एक मुट्ठी चावल के बदले भगवान हमें महल दे देते हैं। तुम कहते हो शिव बाबा हमारा बेटा है। वह बेटा ऐसा है जो कभी कुछ लेता नहीं, सदा ही देता है। स्वयं विश्व का पालनहार पिता परमात्मा इस समय हमारा बेटा बना है। हम सब ईश्वर को अपना बेटा मानते हैं। अभी स्वयं पालन करता शिव बाबा को हमने अपना बेटा बनाया है, लेकिन भगवान ऐसा बेटा है जो हमसे कुछ लेता नहीं। पिता परमात्मा सदा दाता बनकर देता ही रहता है। लौकिक दुनिया में जो बच्चे होते हैं वो बच्चे माता पिता से सब कुछ पाते हैं, लेकिन भगवान ऐसा बेटा है वो दाता बनकर सदा देता है, हमसे कुछ भी लेता नहीं। भक्ति में कहते हैं जो जैसा कर्म करता है वैसा फल पाता है। कर्म की फिलॉसफी हम सब जानते हैं। हर इंसान अपने जीवन में कर्म रूपी बीज जो बोता है उसका फल उसको मिलता है। व्यक्ति अगर पुण्य का कर्म करता है तो उसको पुण्य का फल मिलता है, पाप कर्म करता है तो उसको पाप का फल मिलता है। हर इंसान को अपने कर्म का फल तो मिलता ही है। व्यक्ति जैसा कर्म करता है वैसा फल उनको मिलता है, परंतु भक्ति में तो अल्पकाल का मिलता है। भक्ति मार्ग में दान पुण्य भी करते हैं तो भी उनको अल्पकाल का फल मिलता है, क्योंकि भक्ति में भगवान के नाम पर इंसानों को दान देते हैं, अर्थात ईश्वर के नाम पर इनडायरेक्ट दान पुण्य करते हैं, इसीलिए भक्ति में अल्पकाल का फल मिलता है। ज्ञान में समझ से करते, इसीलिए सदा काल का फल मिलता है। अभी ज्ञान सागर पिता परमात्मा के द्वारा हमें ज्ञान मिला है। अभी हम जानते हैं स्वयं भगवान भोलानाथ बनकर आए हैं। भोलानाथ बाप हमें सब कुछ दे रहे हैं।
अभी हमें समझ मिली है दान का महत्व क्या है, इसको हम जानते हैं। भगवान भोलानाथ बनकर आए हैं, इसीलिए हम एक मुट्ठी चावल भी पिता परमात्मा के नाम पर देते हैं तो उसके रिटर्न में महल मिल जाता है। और भगवान अभी हमें एक जन्म के लिए नहीं, सदा काल के लिए फल देते हैं। अभी ज्ञान के द्वारा हमें समझ मिली है, हम भगवान के नाम पर अभी डायरेक्ट जो कुछ भी करते हैं उसका एक के बदले सौ गुना पिता परमात्मा हमें रिटर्न में देते हैं। भोलानाथ अभी हमारा पिता बनकर आए हैं. पिता परमात्मा के द्वारा अभी हमें सब कुछ मिल रहा है. धारणा के लिए मुख्य सार. फर्स्ट पॉइंट, वशीकरण मंत्र सबको देना है. अभी मन को वश रखने के लिए पिता परमात्मा के द्वारा हमें जो वशीकरण मंत्र मिला है उस मंत्र के स्थिति में स्थित हो जाना है. सदा मन मनाभव के स्थिति में स्थित होकर मन को वश में रखना है. सदा मन को पिता परमात्मा के साथ जोड़ना है और मन को कंट्रोल में रखना है. और यही वशीकरण मंत्र हर आत्मा को देना है, क्योंकि आज हर व्यक्ति कहता है मेरा मन मेरे वश में नहीं है. हर व्यक्ति का मन भटक रहा है, इसीलिए हर व्यक्ति को मन मनाभव का वशीकरण मंत्र देना है. हर व्यक्ति को मन को वश में रखना सिखाना है. पढ़ाई की मेहनत से राजाई का तिलक लेना है. अभी स्वयं ज्ञान सागर पिता परमात्मा हमारा टीचर बनकर हमें पढ़ाने के लिए आए हैं. अभी पिता परमात्मा के द्वारा हमें हर रोज पढ़ना है, अच्छी तरह से पढ़कर राज्य तिलक लेना है. इसीलिए दिन रात पढ़ाई में मेहनत करनी है. पिता परमात्मा के द्वारा जो ज्ञान मिल रहा है उसका चिंतन करना है. राजाई तिलक लेने का योग्य बनना है. इन दुखों के पहाड़ को हटाने में अपनी अंगुली देनी है. अभी भगवान इस धरा पर आए हैं, इस दुख के पहाड़ को हटाकर सुख की दुनिया का निर्माण करने के लिए अभी हमें पिता परमात्मा के इस कार्य में सहयोगी बनना है। इस दुख के पहाड़ को हटाने में पिता परमात्मा को अपनी अंगुली का सहयोग देना है, अर्थात स्वयं दुख से मुक्त होकर हर आत्मा को दुख से मुक्त करना है, हर आत्मा को सुख का दान देना है। सेकंड पॉइंट, संगम युग पर पुरुषोत्तम बनने का पुरुषार्थ करना है। अभी पुरुषोत्तम संगम युग चल रहा है। भगवान हमें पुरुषों में उत्तम अर्थात पुरुषोत्तम देवता बनाने के लिए आए हैं, इसीलिए सर्व दैवी गुणों को धारण कर पुरुषोत्तम बनने का पुरुषार्थ करना है। बाप को याद करने की ड्रिल करनी है। जैसे तन की तंदुरुस्ती के लिए हम हर रोज तन के लिए एक्सरसाइज करते हैं, ऐसे मन की तंदुरुस्ती के लिए सदा पिता परमात्मा के साथ मन को जोड़ना है। एकाग्रता से एक पिता परमात्मा को याद करना है। पिता परमात्मा की याद में रहने का ड्रिल करना है। बाकी योग योग कहा मूंझना नहीं है। अभी स्वयं भगवान हमें योग सिखा रहे हैं। वो योग सहज राजयोग है। हमें चलते फिरते उठते बैठते पिता परमात्मा की याद में रहना है। योग योग कहकर मूंझना नहीं है। सदा पिता परमात्मा को सर्व संबंधी समझकर पिता परमात्मा की याद में रहना है। वरदान, परमात्म ज्ञान की नवीनता पवित्रता को धारण करने वाले सर्व लगावों से मुक्त भव। अभी हमें लगावों से मुक्त बनना है। लगाव से मुक्त बनने के लिए परमात्म ज्ञान के द्वारा हमें जो नवीन बात मिली है पवित्रता का, उस पवित्रता को धारण करके दुनिया के लगाव से मुक्त हो जाना है। परमात्म ज्ञान की नवीनता ही पवित्रता है। हम अनेक जन्मों से ज्ञान पा रहे हैं, लेकिन जन्म जन्मांतर से हम जो ज्ञान पा रहे थे उस ज्ञान में पवित्रता की बात नहीं थी। अभी स्वयं पवित्रता का सागर पिता परमात्मा आकर हमें पवित्रता का नया ज्ञान दे रहे हैं। फलक से कहते हो कि आग कापुस इकट्ठे रहते भी आग नहीं लग सकती। अभी हमें पवित्रता का ज्ञान मिला है। अभी हम पवित्रता के सागर शिव पिता के संतान बन गए हैं। पवित्रता के सागर शिव पिता में जो पवित्रता की शक्ति है उसको हम स्वयं में धारण कर रहे हैं। इसीलिए हम नशे से कहते हैं कि आग कापुस इकट्ठे रहते भी आग नहीं लग सकती, अर्थात स्त्री पुरुष साथ में रहते भी अपवित्र नहीं बन सकते, क्योंकि हम पवित्र आत्मा बन गए हैं। विश्व को आप सबकी यहाँ चैलेंज है कि पवित्रता के बिना योगी व ज्ञानी तो आत्मा बन नहीं सकते। अभी हम सारे विश्व को चैलेंज कर रहे हैं कि पवित्रता के बिना हम योगी नहीं बन सकते, पवित्रता के बिना हम ज्ञानी नहीं बन सकते। जब तक हम पवित्रता के गुण को स्वयं में धारण नहीं करते तब तक हमारा योग पिता परमात्मा के साथ हम जोड़ नहीं सकते। जब तक हम पवित्र आत्मा नहीं बनते तब तक हमारी बुद्धि में ज्ञान रत्न बैठ नहीं सकते। इसीलिए हम दुनिया को चैलेंज करते हैं, पवित्रता के बिना योगी व ज्ञानी तो आत्मा बन नहीं सकते। योगी बनने के लिए, ज्ञानी बनने के लिए पवित्रता को धारण करना है। तो पवित्रता अर्थात संपूर्ण लगाव मुक्त। पवित्रता का मतलब है संपूर्ण लगाव से मुक्त हो जाना। देह, देह की दुनिया, देह के संबंध, देह के पदार्थ, किसी भी चीज में जरा भी लगाव होगी तो हम अपवित्र कहलाएंगे। पवित्र आत्मा बनने के लिए हमें हर चीज से लगाव को हटाना है, आकर्षण मुक्त बनना है। किसी भी व्यक्ति वहां साधनों से भी लगाव ना हो। अभी हमारे मन में किसी भी व्यक्ति के प्रति लगाव नहीं होना चाहिए। अगर हम किसी व्यक्ति को देखकर उनके आकर्षण में आकर्षित हो जाते हैं या किसी साधनों को देखकर उसके लगाव में आकर्षित हो जाते हैं, तो इसका मतलब है अभी तक हम संपूर्ण पवित्र आत्मा नहीं बने हैं। ऐसी पवित्रता द्वारा ही प्रकृति को पावन बनाने की सेवा कर सकते हैं। जब हम संपूर्ण पवित्र आत्मा बन जाते हैं, व्यक्ति और साधनों के लगाव से मुक्त हो जाते हैं, तब हम इस प्रकृति को भी पावन बनाने की सेवा में बिजी रह सकते हैं। स्लोगन, पवित्रता आपके जीवन का मुख्य फाउंडेशन है। दरद परिये धर्म ना छोड़िए। अभी हम सब पवित्रता के सागर शिव पिता की संतान बन गए हैं। पवित्रता हमारा इस ब्राह्मण धर्म का फाउंडेशन है, इसीलिए दरद पर ये धर्म ना छोड़िए। कुछ भी हो जाए लेकिन हमें पवित्रता के इस धर्म को छोड़ना नहीं चाहिए। सदा पवित्र आत्मा बनकर रहना है। अच्छा, ओम शांति।